एवरीवन, आज का वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहती हूँ कि हमारे बिहार और एमपी प्रीलिम्स के लिए test series स्टार्ट होने वाले हैं एटीन अक्टूबर से। आपको अगर ज्वाइन करना है तो आप इस दिए हुए नंबर पे हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो मैंने आपसे कहा था कि फिफ्थ अक्टूबर से हम एमपी के लोकल लॉ को डिस्कस करेंगे। उसमें से आज हम पहला local law Madhya Pradesh accommodation control act nineteen को डिस्कस करने वाले हैं और उसमें भी मैं आज आपके साथ इसका प्रियम्बल डिस्कस करने वाली हूँ। जैसे हर एक्ट का प्रियम्बल इंपॉर्टेंट होता है, वैसे ही इस एक्ट का भी प्रियम्बल इंपॉर्टेंट है। इससे पहले मैं आपको बता दूँ कि हर स्टेट का अपना एक रेंट CONTROL ACT होता है। ये जो आज के समय में हमारे सोशल सिनेरियो चेंज हो रहे हैं उसको देखते हुए ये एक्ट काफी जरूरी हो गया है, इसलिए हर स्टेट ने अपना एक रेंट CONTROL ACT बनाया है। इसको आप रेंट CONTROL ACT कह सकते हैं या किसी और नाम, जैसे एमपी में इसको ACCOMMODATION CONTROL ACT कहते हैं, इस नाम से ये जाने जाते हैं। इन एक्ट्स का मेन ऑब्जेक्टिव दो होता है। पहला स्टैंडर्ड रेंट, जो लैंडलॉर्ड है वो मिसयूज ना करे, टीनेंट को अब्यूज ना करे कि मन मन चाहे रूप से जितना मन किया उतना रेंट रख दिया, उसकी कोई लिमिट नहीं है और टीनेंट से वो का शोषण कर रहा है, जितना मन कर रहा है उतना रेंट ले रहा है। तो उन चीजों पे रोक लगाने के लिए ये एक्ट जरूरी है। और इस एक्ट का मेन ऑब्जेक्टिव पहला यही होता है कि जितनी जरूरत है, जितना प्रीमिसेस है, उसके हिसाब से ही टीनेंट जो है वो रेंट पे करेगा। दूसरी चीज होती है सिक्योरिटी ऑफ टेन्योर। ये टेनेंट के लिए भी बहुत जरूरी होता है कि उसको सिक्योरिटी मिले, ये ना हो कि उसको कभी भी निकाल दिया जाए। तो एक उसको इविक्ट करने का प्रोसीजर होना चाहिए, उसके रहने का एक टेन्योर होना चाहिए कि इतने टाइम रहोगे, अगर हमें तुम्हें इविक्ट करना है तो उसके लिए कितने दिन की नोटिस देनी होगी, और साथ ही साथ ये लैंडलॉर्ड की सिक्योरिटी के लिए भी जरूरी है। तो ये दो मेन ऑब्जेक्टिव होते हैं किसी भी रेंट CONTROL ACT के। एक चीज मैं और आपको यहाँ पे बता दूँ कि कुछ स्टूडेंट का कहना है कि हमें हिंदी मीडियम में वीडियो चाहिए। तो देखिए मैं यहाँ पे दोनों लैंग्वेज यूज करती हूँ, ज्यादातर तो हिंदी में ही बोलती हूँ क्योंकि जो प्रेजेंटेशन है वो इंग्लिश में है, एक दो कुछ लाइन होते हैं जो ही मैं इंग्लिश यूज करती हूँ। तो ये बाइलिंगुअल होता है तो आपको यहाँ पे थोड़ा सा मैनेज करना पड़ेगा। चलिए इसके प्रियम्बल को देखते हैं। इसके प्रियम्बल का आप फर्स्ट पैरा पढ़िए। तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि इसके प्रेसिडेंट का एसेंट रिसीव्ड हुआ था ट्वेंटी फिफ्थ दिसंबर 1961 को और ये मध्य प्रदेश गैजेट में पब्लिश्ड हुआ था थर्टीएथ दिसंबर 1961 को। ये डेट इंपॉर्टेंट है, इस डेट को याद रखिएगा। इसका जो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है इस प्रियम्बल का वो इसके सेकंड पैरा में दिया गया है। आप इस सेकंड पैरा को पढ़िए तो इसमें इस एक्ट का ऑब्जेक्टिव बताया गया है कि ये एक्ट किसके लिए है। तो देखिए शुरू होता है an act to provide for the, किसके लिए है ये act? Regulation, control of letting, rent के लिए है, expeditious trial of eviction in case of bona fide.
और कौन किसके बोनाफाइड रिक्वायरमेंट, जो सर्टेन कैटेगरीज है लैंडलॉर्ड्स की, एंड अदर मैनर जो भी इससे, अदर मैटर जो भी इससे कनेक्टेड हैं। तो ये इस एक्ट में मेन चीजें इसके बारे में बताई गई हैं PREAMBLE में कि इस एक्ट में क्या-क्या है, और इन सबको एक-एक करके हम मेन प्रोविजन में जब जाएँगे एक्ट की तो उसको डिस्कस करेंगे। आज मैं यहाँ पे आपके साथ जो डिस्कस करना चाहती हूँ वो है एक्सपीडिशियस ट्रायल। ये जो दिया हुआ है, एक स्पेशल चीज दी हुई है PREAMBLE में, वो क्या है? तो देखिए, प्रोसीजर दो तरह के होते हैं, एक होता है जनरल प्रोसीजर, एक होता है स्पेशल प्रोसीजर। जो स्पेशल प्रोसीजर होता है, जिसको हम समरी प्रोसीजर भी कह सकते हैं, वो कुछ समय में उस जनरल प्रोसीजर या अदर प्रोसीजर का एक्सेप्शन होता है और वो कुछ केसेस में ही प्रोवाइड किए जाते हैं। यहाँ पे इस एक्ट में क्यों दिया गया है expeditious trial? In case of bonafide requirement. अब बोनाफाइड क्या होता है? अब बोनाफाइड तो इस एक्ट में कहीं पे डिफाइन नहीं है, तो आप कह सकते हैं कि लैंडलॉर्ड को जब भी अपने प्रीमिसेस की जेन्युइन, रियल, प्योर या सिंसियर रिक्वायरमेंट होती है तो उसको हम बोनाफाइड रिक्वायरमेंट कहते हैं। वो रिक्वायरमेंट उस समय एग्जिस्ट नहीं कर रही थी जब वो टीनेंट को प्रीमिसेस दे रहा था, वो बाद में एग्जिस्ट करती हैं। तो उन सर्कमस्टेंसेस को देख करके कि लैंडलॉर्ड को इस समय उसकी बोनाफाइड रिक्वायरमेंट है, उस केस में इस एक्ट के अंदर एक्सपीडियस ट्रायल का प्रोविजन दिया गया है, जिसको हम स्पेशल प्रोसीजर कह सकते हैं कि स्पेशल प्रोसीजर यहाँ पे अपनाया जाएगा क्योंकि ये एक्सेप्शनल सर्कमस्टेंसेस हैं। तो यहाँ पे वो स्पेशल कैटेगरीज ऑफ लैंडलॉर्ड्स क्या है वो हम लोग डिटेल में आगे डिस्कस करेंगे प्रोविजंस में। और, अ, सिर्फ लैंडलॉर्ड ही यहाँ पे ऐड नहीं होता है, जो उसके फैमिली मेंबर्स होते हैं उनके भी बोनाफाइड रिक्वायरमेंट पे इविक्ट कराया जा सकता है, अ, टीनेंट से प्रीमिसेस को। वही एक्सपीडियस ट्रायल ऑफ इविक्शन जो है PREAMBLE के अंदर दिया गया है। ये सब क्या है ये हम डिटेल में आगे डिस्कस करेंगे, ये सिर्फ एक इंट्रोडक्टरी वीडियो है। और मैं यहाँ पे आपके साथ सेक्शन वन डिस्कस कर देती हूँ। देखिए यहाँ से चैप्टर वन शुरू हो जाता है जिसका नाम प्रिलिमिनरी है इस चैप्टर का नाम। सेक्शन वन में देखिए दिया गया है कि इस एक्ट को मध्य प्रदेश ACCOMMODATION CONTROL ACT 1961 कहते हैं। ये whole of the Madhya Pradesh पे अप्लाई होता है एंड फर्स्ट इंस्टेंस ये फोर्स था उन एरियाज में जो फर्स्ट शेड्यूल में स्पेसिफाइड हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम सेक्शन टू को डिस्कस करेंगे जो कि डेफिनेशन क्लॉज है। वो वहां पे बहुत सारे इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस दिए गए हैं। ACCOMMODATION, लैंडलॉर्ड और टीनेंट, ये तीन चीजें क्या होती हैं और रेंट क्या होता है, इसको हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। Thank you.